तो आज का मेरा टॉपिक है कि वेट कम करने के लिए वज़न कम करने के लिए और वेली फैट जो पैट पर जमा हो जाता है उसको कम करने के लिए एक ड्रिंक के बारे में मैं बताऊंगी कि उसमें क्या-क्या मिला के पीने से आपका बहुत तेजी से वेट कम होगा उसके साथ और अपकी हेल्फ पूरी तरह से अच्छी हो जाएगी तो सबसे पहले तो यह देखा गया है कि जो भी लोग मोटे होते हैं जिनकी पॉन निकली भी होती है बेली फैड जादा होता है तो उन लोगों में इंसलें देजिस्टथ भी पाया जाता है इंसलें देजिस्टथ जब भी हम कुछ खाते हैं जो लोग बार बार खाते हैं फ्रικवेट स्क्वेट इसकी के लिए insulin निकलता है, insulin नाम का एक hormone chemical substance निकलता है हमारे pancreas नामी organ से, हमारी body के अंदर एक organ होता है pancreas, तो वो insulin बनाता है और वो insulin को बाहर निकलता है, ताकि हमारे blood में glucose का level सही रहे, तो इसलिए जब भी हम कुछ खाते हैं, तो insulin निकलता है, और insulin क्या करता है, इस glucose को fat में convert करके liver में जमा करने लगता है, तो जितना भी हम, जितनी ज़्यादा हम sugar खाएंगे, वो fat में change हो जाएगी, और liver में जमा होने लगेगी, फिर उसके बाद cholesterol बढ़ने लगेगा, मोटापा, और पूरी body में ही fat बढ़ने लगेगा, तो पेट पर, हमारी thighs पर, हमारे हाथों प frequent snacking नहीं करना चाहिए, बार-बार कुछ तो भी खानते रहने की जो आदत होती है, वो बहुत डेंजर होती है, तो इसलिए हमको अगर weight कम करना है, तो हमको fasting या उपास रखना, रोजे रखना बहुत जादा फाइदमन्द होता है, उसके साथ साथ, इसको कहते हैं intermittent fasting with keto diet, अ मैदा ना हो, शुगर ना हो, मिठाईया ना हो, और उसके बजाए जादा सलाद आपको खाना चाहिए, और healthy protein खाना चाहिए, जैसे के chicken वगरा है, और nuts हैं जैसे के बादाम अखरोट वगरा, वो भी एक हदस में खाना चाहिए, क्योंकि उसमें भी calories होते हैं, तो protein तो आपक intermittent fasting करना है, यानि आपको अपना fasting के अवार्स, यानि इतने घंटे आपको बढ़ाते जाना, 24 घंटे का दिन है, तो उसमें से आप 16-20 घंटे कुछ ना खाए, चार घंटे जो बचे में बीच के, उसमें ही खाए, जैसे आप breakfast skip करते करते, लंच को एक बजे करने लगे, फिर दूसरा खाना च्छे बजे, फिर उसके बाद आप कुछ ने, फिर एक बजे को भी आप कम करते करते, एक ही meal अगर आप दिन में ले रहे हैं, उसको कहते हैं, वन मील अडे, तो वन मील अडे अगर आप लेने लगेंगे, और बहुत जादा सास से आठ कप, आप सलाद दिस् यह सारी चीज़ें, हेल्थ के लिए बहुत जादा फायदे मन्द होती हैं, सलाद खाने से आपको विटाइमिल्स और मिनरल्स मिलते हैं, जिसकी वज़े से केटो डाइट का नुखसान नहीं होता, हेल्थी केटो जो से कहते हैं, यानि आप कार्भाडरेट को कम करेंगे, औ साथ साथ सबसे जादा आपको बढ़ाना है, वेज़ेटेबल्स और सैलेट को, तो इसकी वज़े से आपको मिनरल्स भी मिलेंगे, ठकन नहीं होगी, और आप साथ से जादा जो है, फास्टिंग करके अपना वेट तेज़े से घम कर सकेंगे, इसकी साथ साथ मैं जो ड्रंक लेवल्स भी कंट्रोल होने लगेंगे, शुरू आती जिनों में तो जो है, जब हाप केटो डाइट करेंगे तो लीवर में गलोको नियोगनेसिस शुरू हो जाएगी, यानि लीवर प्रोटीन से और फैट सेल से भी गलोकोस को बनाकर बोडी में सीक्रेट करेगा, बोडी म पीते रहें जो मैं बताने वाली हूँ, तो आपका बहुत जादा तेज़े से बेली फैट कम होगा, वेट कम होगा, ब्लेट शुगर लेवल आपकी सही रहेगी, इस्टैबल रहेगी, आपका डियवर्टीस कंट्रोल में आ जाएगा, आपकी इंसुलिन डेजिस्टन जो ए ब्रेट खाते हैं, वो बहुत जादा नुखसान दे होता है, क्योंकि इसमें मैदा होता है, वो ना खाएं, तो वो खाने के बाद इंसुलिन निकलती है, और बाडी हमारी हमारी सेल्स इंसुलिन को रेजिस्ट करते हैं, जिसकी विज़े से इंसुलिन डेजिस्टन पैदा ह होता है और फिर से भूख लगती है और यह जो हम रिफाइन कार्बोहड़रेट खाते हैं वो फैट में चेंज वोकर फैटी लिवर भी पैदा करते हैं और इन डाविटीज भी पैदा करते हैं तो इसलिए हमको frequent snacking नहीं करना चाहिए शुगर कार्बोहड़रेट वाली चीज़ें बिल्कुल कम कर दीने चाहिए और complex कार्बोहड़रेट जैसे के जिसमें फाइबर होते हैं जो के vegetables में होते हैं ग्यूं के आटे में होते हैं वो हम 50 ग्राम तक टेली खा सकते हैं लेकिन हमको मैंदा और शुगर ड्रिंग स्वाप यह सारी चीज़ें हमको बन करनी होंगी और शुगर और मिठाई तो बिल्कुल भी बन करना होगा तो इसलिए आज की जो ड्रिंग है उसमें जो है ऐसी चीज़ें से माल होंगी जो इंसुलिन डेजिसंस को कम करेंगी और साथ इस साथ ब्लड शुगर लेवल को नॉर्मल मे में लाएंगी और तेजी से आपके फैट घटाने को फैट जलाने को बेली फैट कम करने में और वेट कम करने में आपकी मदद करेगी तो उसके लिए आपको चाहिए एक गिलास पानी इसको खरम कर दिजिए ions पानी को और इसके अंदर आपको मिलाना है एक लीमू का रस और एक रिसर्च हुई है कि अगर एक लीमू का रस आप मिलाने के बढ़ा है अगर एक लीमू को पूरे लीमू को उसका चिलके के साथ सिर्फ उसकी बिंग निकल दीजिए उसको पानी डालकर ग्रेंडर में पीस लें तो चिलके के साथ पूरा अगर पीस कर अगर आप उसमें मिला पीते हैं तो और ज्यादा आपका फाएदा होगा च्छुटकी और अगर अज़र इसा नहीं कर सकते तो कम से कम आपको एक लीमुखुरस एक गिलास पानी में मिलाना है और उसके साथ साथ उसमें आपको मिलाना है डाल चिनी का पॉडर एक चुटकी और उसके साथ साथ आपको मिलाना है दो चमच एपल सिडर विनेगर इसको अची तरह से मिक्स कर लें और दो से तीन बार आपको ये ड्रिंक पीना है तो एपल सिडर विनेगर जो होता है insulin resistance को कम करता है blood sugar level को कम करता है और यह बहुत digestive system को हमारे ठीक करता है तो इसकी वज़े से fat बहुत तेसी से घुलता है weight कम होता है साथ-साथ हमारी diabetes भी control में आती है और blood sugar level भी normal हो जाता है और लेमू में तो vitamin C होता है और इसमें citrate होता है तो citric acid होता है तो यह जो होता है kidney stone को बनने से भी रोकता है तो जो लोग लेमू को और इसमाजादा करते हैं daily पीते हैं उनको kidney stone होने का खतरा भी बहुत कम हो जाता है साथ-साथ उनके body के अंदर inflammation कम होता है और inflammation कम होने की वज़े से diabetes का खतरा भी कम होता है joint pin का खत्रा कम होता है तो ये तीनों चीज़ें apple cider vinegar, dal chini का powder और limo ये तीनों चीज़ें हमारी body में inflammation को कम करती है और inflammation को कम होने की विज़े से diabetes का खत्रा बहुत कम हो जाता है जहां भी inflammation जादा होने लगता है तो diabetes का खत्रा होता है उसके अलावा atherosclerosis clotting का भी खत्रा बढ़े आता है जब inflammation होता है तो ये चीज़ें clotting का खत्रा कम करकर हमारी खोन की ब्लड की खोन की नालियां होती है जो दिल को खोन पहुचाती है तो उनमें अगर inflammation हो जाए तो जो है वहाँ पर heart attack का खत्रा भी बढ़े आता है क्योंकि cancer भी inflammation से भी शुरू होता है तो जहां और जहां inflammation होता है वहाँ तैज़े से फिलता है cancer तो ये सारी चीज़ें जिन्दगी को बचाने के लिए जिन्दगी को आपकी सही करने के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि जहां भी बढ़ता है तो उसके साथ वहाँ पर diabetes का खत्रा बढ़ जाता है मिटाबोलिक सिंडरोम का खत्रा बढ़ जाता है तो ये पी मेंसे का आपका weight कम होगा और आपकी जिन्दगी एक सही track पर करा जाएगी और जान बचेगी लोगों की for southeast cancer साथ अपने फैमिली साथ अपने रिलेटिव के साथ अपनी प्रेंडस के साथ शेयर करिए और इन सारे ची लोग कि बरणाने के लिए इस वीडियÑ को जहादा सजादा करिए और जो रिसेर्ट तरटेज से पता और इसके साथ साथ जो है वेट को हमारी बॉडी में यह थर्मोजेनेस यानि फैट को जलाने के प्रोसेस को तेज करता है दालचीनी का पॉडर तो इसकी वड़े से इंफ्लमेशन भी कम होता है और कोलिस्ट्रॉल कम करने में मदद करता है और हमारा जो लिपीट प्रोफाइल हाई कुलोस्ट्रॉल हो जाता है उसको कम करने में यह तीनों चीज़े मदद करती है एपल सेडर विनेगर लीमू का रस और यह दालचीनी का पॉडर तो एक गिलास पानी गरम कर लीजिए उसमें एक लीमू का रस और एक से दो चमच आप इसमें मिला सकते हैं एपल सेडर और एक चुटकी आपको दालचीनी का पॉडर मिलाकर मिक्स करकर पीना है दो से तीन बार तो और इसके साथ साथ आपको केटो डाइट भी करना है इंटरमेंटरन फास्टिंग भी करना है तो इसके बहुत जाड़ा तेजी से आपका पेट पर जमा हुआ फैट कम होगा बेल इसकीन में जो एलास्टिट सेटी और कोलाजन प्रोडक्शन का भी तेज होता है और विटामिन सी जो होता है इसमें इम्मिनुटी पैदा करता है हमारी बोडी में यानि बीमारियों से लड़ने की हमारी चमता को बढ़ाता है इसलिए आप की ओवरॉल हेल्थ के लिए सब्सक्राइब करी थैंक्स